नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग क्लास नंबर 14, कितना देखेंगे क्लास नंबर 14 और 14वां प्रैक्टिस सेट इसमें हम लोग लगाएंगे, ठीक है। और याद रखना सीएसबीसी के द्वारा जो नया सिलेबस दिया गया 9th और 10th के बेस पे, ये सारा आपको जो सेट करवाए हैं सारा उसी के बेस पे आपको करवा रहे हैं, ध्यान रखना, ठीक है। इसमें अगर आप 70 प्लस स्कोर दोस्तों कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे पोजीशन में, ध्यान रखना इसी को, ठीक है। और याद रखना अंतिम प्रहार बैच के तहत आपको क्लास डेली सुबह में 8 बजे चलता है, डेली सुबह में 8 बजे, ठीक है। तो जरूर सभी लोग 8 बजे सुबह में दोस्तों लगाएंगे इस सीट को और देखेंगे कि आपका कितना तैयारी और कितना आप लोगों का स्कोर आ रहा है, ठीक है। और याद रखना सो जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन नहीं किए ज्वाइन कर लीजिए, अब समय नहीं है, ठीक है। और अंतिम समय में रिवीजन जरूरी है, तो अंतिम समय आपको टिक लगा के ऑल मटेरियल मिल जाएगा, यानी कि 9th 10th का पूरा सब्जेक्ट वाइज जो है आपको मटेरियल मिल जाएगा पीडीएफ आंसर लगा के, ठीक है। जुड़ने के लिए क्या करना है, तिरानवे इकतालीस, ठीक है, चौवन तिरानवे इकतालीस, यहाँ से नंबर लिख देते हैं तिरानवे इकतालीस चौवन चौबीस दस, ये आपका दोस्तों नंबर है। इस पे दोस्तों व्हाट्सएप मैसेज करके एक सौ पचास रुपया के पेड ग्रुप में ज्वाइन करके सारा पीडीएफ आपको इसमें मिल जाएगा फ्री एकदम। आप समझिए कि बहुत ही कम समय में सब कुछ का रिवीजन आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि नए सिलेबस के आधार पर दोस्तों एग्जाम होगा, ठीक है। नया सिलेबस और जनरल कंपटीशन का जो आप तैयारी कर रहे हैं ये थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि आपको वर्ड्स का भी सेंस 9th 10th में पूरा शुद्ध हिंदी है, बहुत सारा चीजें वहां पर, ठीक है। इसलिए एक बार एग्जाम में पढ़ के ही जाना पूरा नया सिलेबस, ठीक है, ध्यान रखना चाहिए। इसीलिए ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ग्रुप ज्वाइन करते ही याद रखना एक सौ पचास रुपया का आपको स्क्रीनशॉट भेजते ही आपको याद रखना चाहिए सारा पीडीएफ आप ग्रुप में भी ऐड कर दिया जाएगा, ध्यान रखेंगे इस चीज को, ठीक है। और याद रखना सो अब समय नहीं है तो अब समय नहीं, जितना ज्यादा आप मेहनत करेंगे, ठीक है, जितना ज्यादा आप रिवीजन कर सकते हैं जोर लगा दीजिए, ठीक है। अंतिम समय जितना जोर लगाएंगे वही आपको जो मौका रहेगा, काम आएगा वहां पे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले सर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना। और दोस्तों ध्यान रखना ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है। वर्म आपसे पूछ रहा है कि कौन सा इसमें प्रयुक्त होता है, याद रखना ये अर्थ वर्म, क्या होगा ये अर्थ वर्म हो जाएगा। आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से याद रखना वर्मी कल्चर को दोस्तों याद रखना जो है वर्मी कंपोस्ट भी बोलते हैं, ठीक है, वर्मी कंपोस्ट। और याद रखना वर्मी कंपोस्ट तैयार करने में दोस्तों याद रखना जो है केचुए का ये अर्थ वर्म जो होता है केचुए का मल से तैयार किया जाता है ये वर्मी कंपोस्ट, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, डी आपका राइट होगा, याद रखना, ठीक है। केचुआ को याद रखना किसान का मित्र भी कहा जाता है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन एक वास्तविक मीन यानी कि मछली है, कौन एक वास्तविक मीन यानी कि एक मछली का उदाहरण है, याद रखना ये आपका जो है डी हो जाएगा, कैटफिश। कैटफिश एक याद रखना एक मछली है, आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछा यहाँ पे, देखिए मेंडल का अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है। देखिए मेंडल के द्वारा जो दिया गया था अनुवांशिकता का सिद्धांत ये किस पर आधारित है पूछ रहा है, याद रखना ये लैंगिक जनन, क्या होगा ये लैंगिक जनन, आंसर यहाँ से सी आपका राइट होगा, याद रखना, ठीक है। और इन्होंने दोस्तों प्रयोग जो किया था किस पौधे का प्रयोग किया था अनुवांशिकता का पता लगाने के लिए, याद रखना मटर के पौधे का, किसका, मटर के पौधे का प्रयोग किया था, याद रखनी, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम कौन सा है? स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला यहाँ पे पूछ रहे हैं एंजाइम कौन सा है? याद रखना इसका राइट आंसर एमाइलेज। क्या होगा ये? एमाइलेज होगा। आंसर यहाँ से बी आपका राइट होगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, इसको भी अच्छे से याद रखना, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से विटामिन में बताइए कि कौन सा शरीर में भंडारित नहीं है। भंडारित नहीं है पूछ रहा है, तो याद रखना दोस्तों विटामिन सी जो है भंडारित इसमें नहीं रहता है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट होगा, याद रखेंगे, ठीक है। और ये क्या होता है, तो याद रखना अगर भंडारित भी होता है तो आपको शीघ्र ही विलय हो जाता है, ठीक है। जैसे शीघ्र ही मूत्र के माध्यम से भी इसका जो क्या होता है उत्सर्जित हो जाता है, ठीक है। इसलिए हमारे शरीर में संचित के रूप में नहीं रहते हैं, याद रखना, ठीक है। विटामिन सी याद रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखें कार्बन मोनोऑक्साइड, यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता यहाँ पे करे कि निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है। छह का यहाँ से राइट आंसर क्या होगा, डी हो जाएगा। क्या होगा ये, डी हो जाएगा, रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को, ठीक है। आंसर क्या होगा यहाँ से, डी आपका करेक्ट होगा, याद रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, कर है कि रक्त होता है, रक्त क्या होता है ये आपसे पूछ रहे थे। रक्त आपको कितना बार बताएं कि एक संयोजी ऊतक है, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका राइट होगा, याद रखना, ठीक है। रक्त एक संयोजी ऊतक है, ध्यान रखेंगे। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, मानव के मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कारक कहाँ होती है, यानी कि स्मरण यानी कि सोचने की जो क्षमताएं होती है या याद करने की जो क्षमताएं होती है ये सभी कहाँ होती है पूछा यहाँ पे, ठीक है। तो याद रखना ये सेरिब्रम में कहाँ होता है, सेरिब्रम में, और मस्तिष्क का ये सबसे बड़ा भाग भी होता है, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका यहाँ से करेक्ट होगा, याद रखना, ठीक है। ऐच्छिक क्रिया, ऐच्छिक क्रिया अगर पूछे कहाँ होती है तो ये भी याद रखना यहीं पे होता है, ध्यान रखना। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देख कि रेडियो एक्टिविटी किस यंत्र द्वारा मापी जाती है। रेडियो एक्टिविटी करे किस यंत्र के द्वारा मापते हैं, तो याद रखना ये गाइगर काउंटर। ये क्वेश्चन पहले भी बताए हैं, याद रखना ये क्या होगा यहाँ से गाइगर काउंटर याद रखेंगे। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहा है, क्रोमोटो यहाँ पे ग्राफी, यहाँ पे क्रोमेटोग्राफी की तकनीक प्रयोग किस में किया जाता है। क्रोमेटोग्राफी का तकनीक प्रयोग अगर किस में पूछे करते हैं, याद रखना एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में, ठीक है। आंसर क्या होगा इसे डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, जल वाष्प, जल का वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। जल का वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है, याद रखने से भौतिक परिवर्तन, क्या है एक भौतिक परिवर्तन। आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट होगा, याद रखने, ठीक है। और भौतिक परिवर्तन क्या होता है, जिसमें याद रखना सोचा है आ, जो वस्तुएं अगर अपनी अवस्था को छोड़ के, ठीक है, वो दूसरा अवस्था में आ जाता है, लेकिन पुनः अगर वो अपनी अवस्था में आ लेके आया जा सकता है, वो आपका क्या कहलाता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है, ठीक है। तो अच्छे से याद रखना, जैसे बर्फ से पानी, दोस्तों जैसे पानी से बर्फ बनाते हैं, फिर बर्फ से पानी बना लेते हैं, ये भौतिक परिवर्तन हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या होगा यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, सर्वाधिक कठोर, क्या पूछ रहे हैं, सर्वाधिक कठोर तत्व कौन सा होता है। इंपॉर्टेंट है ये सारा क्वेश्चन आपका सिलेबस का, ठीक है, अच्छे से याद रखिए। सर्वाधिक कठोर तत्व आपसे पूछ रहा है, याद रखना क्या होगा, हीरा हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट होगा, याद रखना, ठीक है। इसका अपवर्तनांक पूछे कितना होता है हीरा का, तो दो पॉइंट बयालीस, कितना, दो पॉइंट बयालीस, याद रखना।
आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से कौन केवल कार्बन से बना होता है। ऑप्शन में यहाँ पे बताना है कौन एक ऐसा चीज है जो केवल आपको कार्बन से ही बना हुआ है। तो याद रखना ये ग्रेफीन, क्या हो गया, ग्रेफीन हो जाएगा। आंसर यहाँ से सी आपका दोस्तों करेक्ट होगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है। देखिए सामान्य ताप पे द्रव नहीं, ठोस अवस्था में पूछ रहा है रहते हैं। तो चौदह का यहाँ से करेक्ट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, आयोडीन। क्या हो गया, आयोडीन हो जाएगा। आंसर यहाँ से सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सी यहाँ से याद रखना, लेकिन सामान्य ताप पे यानी कि याद रखना ये सामान्य ताप पर भी ये ठोस अवस्था में विद्यमान रहते हैं। आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी पर जीव की उत्पत्ति के लिए मूलतः उत्तरदायी है। जीव की उत्पत्ति के लिए कौन यहाँ पे मूलतः उत्तरदायी है पूछा यहाँ पे, ठीक है। याद रखना इसमें टोटल छह पदार्थ की जरूरत पड़ती है, लेकिन आपको यहाँ पे तीन चुनना है, छह पदार्थ की आवश्यकता पड़ती है, याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ से अगर ऑप्शन देखेंगे तो कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन आपका हो गया, उसके बाद ऑक्सीजन, ठीक है, उसके बाद ऑक्सीजन, फिर फास्फोरस, सल्फर, जीवन से जुड़ी दोस्तों याद रखना ये सभी आधारभूत रासायनिक आपका ये इन्हीं से बना हुआ तत्व है, ठीक है। ये आपका क्या होगा, बी यहाँ से करेक्ट याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से किसको करे कि वुड वुड स्पिरिट, यहाँ पे वुड स्पिरिट यहाँ पे भी कहा जाता है। वुड स्पिरिट किसे कहते हैं, याद रखना ये मेथिल अल्कोहल, क्या होगा ये मेथिल अल्कोहल को आंसर यहाँ से ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कर रहे हैं कि एक से लेकर के एक सौ तक यहाँ पे कुल मिलाकर तीन या चार से दोनों से दोस्तों जो है कितने गुणज आपका हो सकते हैं, दोनों के कितने गुणज यहाँ पे है ये पूछ रहा है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो आपका सवाल बनेगा उभयनिष्ठ वाला सवाल पे बनेगा, इंटरसेक्ट वाला सवाल पे बनेगा ये जाके, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है तो 100 में दोस्तों देखेंगे तीन से कितना आपको गुणज निकलता है, ठीक है। 100 में तो यहाँ से देखिए तैंतीस मरतबे कटेगा, यानी कि तैंतीस या निन्यानवे एक आपका अवस्था तो वो नहीं कटेगा, 100 तो नहीं कटेगा, लेकिन तैंतीस अंक ऐसा होगा जो इसमें आपको कट जाएगा, यानी कि तैंतीस या निन्यानवे तैंतीस इसका हो गया, ठीक है। चार से अगर देखेंगे तो कितना कट जाएगा यहाँ से आपका पच्चीस चौके सात, पच्चीस अंक हो जाएगा, पच्चीस आपका यहाँ से निकल गया, ठीक है, गुणज। अब यहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे तो ये दोनों का एलसीएम लेके तीन और चार का एलसीएम लेंगे तो कितना होगा बारह। ये जो बारह दोस्तों यहाँ पे निकला, ये देखिए ये ये जो बारह निकला, बारह से देखेंगे कितना आपका जो अंक यहाँ पे कट रहा है, ठीक है। तो बारह से देखेंगे तो हंड्रेड में देंगे तो बारह अट्ठा छियानवे, आठ आपका गुणज हो सकता है, ठीक है, आठ आपका गुणज यहाँ पे हो सकता है। ये तीनों जो आपको यहाँ से निकला, तीनों जो आपको यहाँ से निकला है तो उभयनिष्ठ वाला फॉर्मूला एक आप लोग लिख लेंगे, ठीक है। क्या होता है तो याद रखना दोस्तों यहाँ से जो है एन इंटू आपका ए आपका यहाँ से यूनियन, ठीक है, बी, ठीक है, यूनियन ही आपको निकालना है तभी तो कितने गुणज निकल जाएगा ना दोनों का। यहाँ से देखिए आप बराबर क्या होता है यहाँ पे N A plus N B, ठीक है, और इन उल्टा आपका हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, उल्टा आपका यहाँ से कितना हो जाएगा एन ए और उल्टा आपका यहाँ से हो गया बी, ठीक है, ये इतना तक हो गया। अब हम देखिए एन ए कितना तीस तैंतीस है, एन बी आपका कितना है तो ये पच्चीस है, और ये जो दोनों का निकाले आठ निकला था आठ। देखिए पच्चीस और तैंतीस को जोड़ेंगे तो अंठावन, अंठावन में से आठ गया कितना हुआ पचास, पचास यहाँ से इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा दोस्तों, यहाँ से याद रखना इस प्रोसेस को, आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, एक आपका यहाँ पे 16 सेंटीमीटर ऊंचाई के एक ठोस शंकु के आधार पर परिधि आपको दिया है दोस्तों 33 सेंटीमीटर, ठीक है। जब परिधि तैंतीस दे दिया तो यहाँ से आर निकाल सकते हैं, तो टू गुना बाईस बटे सात और गुना करेंगे आर, अब बराबर यहाँ से करेंगे तैंतीस तो निकल जाएगा, ठीक है। काटिए ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, सात इक्कीस, आर, आर बराबर कितना निकल गया इक्कीस बटे यहाँ से दो दूना चार, इक्कीस बटे चार आपको आर बराबर निकला। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, शंकु का आयतन क्या होता है, ये सभी फॉर्मूला को याद रखना दोस्तों, ठीक है। तो शंकु का जो आयतन होता है वन बटा three pi r square h होता है, ठीक है। वन बटा three pi r square h होता है, वन बटा थ्री रख दीजिए, वन बटा थ्री पाई का मान बाईस बटे सात, ठीक है, और आर का मान कितना निकला इक्कीस बटे चार, तो इक्कीस बटे चार और गुना यहाँ से इक्कीस बटे चार, एच कितना दिया यहाँ पे ऊंचाई सोलह दिया है, सोलह, ठीक है। अब यहाँ पे काट दिए इसको, ठीक है, सात तिया इक्कीस कट जाएगा, ठीक है, यहाँ से तीन सत्तर इक्कीस कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे अगर काटेंगे चार चौके सोलह, चार चौके सो, चार चार कट गया। अब यहाँ पे देखिए इसको सभी गुना करेंगे सात इक्कीस और बाईस गुना करेंगे कितना हो जाएगा इक्कीस और बाईस को गुना करेंगे तो चार सौ बासठ, कितना निकलेगा चार सौ बासठ। देख लीजिए ऑप्शन में है, ऑप्शन यहाँ से जो है सी में, सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। प्रोसेस को याद रखना, शंकु का जो आयतन लिखा है इसे भी अच्छे से याद रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए क्या करना है, इस सवाल को इसको तोड़ेंगे, ठीक है। ये जो आपको त्रिघात वाला आपको दिया है यहाँ पे, इसको तोड़ना है, ठीक है, जितना तक आप तोड़ सकते हैं इसको भी दोस्तों तोड़ेंगे और इसका एच सी एफ निकाल लेंगे, ठीक है। दोनों में जो कॉमन रहेगा वो आपका एच सी एफ यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे निन्यानवे का यहाँ से देखेंगे तो राइट आंसर आपको यहाँ से सी निकल जाएगा, बनाएंगे इसको आप लोग खुद से, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन देखिए आपका कुछ ही नहीं कर रहा है इसमें। देखिए अंकित मान और स्थानीय मान अलग अलग होता है, ठीक है। स्थानीय मान क्या होता है, अगर इसी में पूछता कि सात का स्थानीय मान बताइए ये अंक में, तो सात सौ हो जाता है, कितना हो जाता है सात सौ। अगर अंकित मान पूछे तो ये सात ओनली होगा, ठीक है, समझ गए। अब यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इसका अगर स्थानीय मान रहता तो सत्तर होता, लेकिन अंकित मान इसका भी तो कितना सात, सात इसी दोनों का अंतर मांग रहा था, सात में से सात का कितना जीरो, जीरो इसका राइट आंसर यानी कि सी यहाँ से क्या होगा करेक्ट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया करे कि एक तार को दोस्तों करे कि बाईस सेंट मोड़ कर बाईस सेंटीमीटर वर्गाकार भुजा बनाया जाता है, यदि पुनः तार को दोस्तों करे कि मोड़ कर वृत्त बनाया जाए तो उसकी त्रिज्या क्या होगा, वृत्त की त्रिज्या। यहाँ पे देखिए ये जो सारा खेला होगा दोस्तों इसमें याद रखना जो है परिधि पे होगा, ठीक है, यानी कि परि, सॉरी परिमाप पे होगा, किस पे होगा परिमाप पे ये सारा खेला आपको यहाँ पे होगा, ठीक है। तो वर्ग का परिमाप क्या होता है फोर गुना भुजा, तो बाईस गुना यहाँ से चार हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा वृत्त का आपको यहाँ से आ, परिमाप दोनों यानी कि बराबर हो जाएगा, ठीक है, दोनों बराबर हो जाएगा। तो वृत्त का परिमाप क्या होता है टू पाई आर, तो पाई का मान कितना बाईस बटे सात बाईस बटे सात और आर रख दीजिए यहाँ पे, ठीक है। देखिए बाईस और बाईस यहाँ से कट गया, ठीक है। इधर देखिए आपका दो चार दो दूना यहाँ से चार, ठीक है। सात दूना चौदह, आर बराबर कितना निकल गया चौदह, चौदह सेंटीमीटर यहाँ से क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ से वृत्त की त्रिज्या हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा, बी आपका यहाँ से राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, कर रहा है कि पाँच सौ से छः सौ पचास तक ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो ना तो तीन से विभाजित हो ना तो सात से विभाजित हो, ठीक है। देखिए इस प्रकार के सवाल को दोस्तों कैसे बनाएंगे, याद रखना जो है इसका दोनों का क्या करेंगे एलसीएम लेंगे, आपको इक्कीस देखना है कि इसमें जो कौन कौन कटेगा, ठीक है। इसका थोड़ा सा प्रोसेस लंबा जाएगा, पीडीएफ में इसका सोल्यूशन दे देंगे, ठीक है। बाईस के यहाँ से राइट आंसर आपको निकल जाएगा कितना, तो बाईस को यहाँ से दोस्तों निकल जाएगा आपको राइट आंसर ए निकल जाएगा सत्तासी, ठीक है। सतासी ऐसे संख्या इसमें जो आपको इक्कीस से डिवाइडेड हो जाएगा, अभी नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, करे कि इतना आपको दिया है और करे कि सत्रह से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। सत्रह से विभाजित करेंगे तो शेष आपको यहाँ से एक निकल जाएगा, ऑप्शन यहाँ से ए हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, करे कि पांच अंकों की संख्या यहाँ पे इतना इतना आपको इतना दे दे, ये आपका संख्या है, ठीक है। इतना तीन सात और ग्यारह से विभाजित करने पर यहाँ पे कर है कि इतना विभाजित है, ये आपको है भी दोस्तों यहाँ पे, तो तीन सात ग्यारह से विभाजित है, तो क्या करेंगे इसका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम दोस्तों यहाँ पे ले लेंगे तो कितना निकलेगा यहाँ से दो सौ इकतीस। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए यहाँ पे, कितना तक अंक दिया यहाँ पे छः सात छः तक दिया है, इस संख्या में कितना से गुना करेंगे दोस्तों तो ये आपको अप्रोक्सीमेटली इतना आ जाएगा, ठीक है। तो गुना करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपको ये अंक निकल जाएगा, ठीक है। जो आपको यहाँ से अंक निकलेगा वही एक्स और वाई आपका हो जाएगा, ध्यान रखना पांच अंकों की बड़ी संख्या में, ठीक है। यहाँ से राइट आंसर अगर निकालेंगे, देखिए आपको एक्स बराबर दोस्तों निकल जाता है यहाँ से कितना, तो एक्स बराबर आपको निकल जाएगा आठ, वाई बराबर यहाँ से निकल जाएगा तीन, ठीक है। ये एक्स और वाई का मान तीन निकलेगा यहाँ से अगर करेंगे, यहाँ पे गुना करेंगे तब, ठीक है। देखिए यहाँ से आठ तीन चौबीस हो गया, चौबीस, इधर देखिए यहाँ से जब देखेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह घटा दीजिए कितना हो गया नौ, नौ यहाँ से राइट आंसर ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए लॉजिकली सवाल, ये सभी बनाने की भी जरूरत नहीं है दोस्तों। देखिए दो अंकों की संख्या है, सारा ऑप्शन में आपको दो अंकों की संख्या है, ठीक है। इकाई स्थान पर करें कि तीन है, इकाई स्थान मतलब आपको इकाई ये होता है तो इकाई पे तीन है, समझ गए। अब यहाँ पे करें कि दो अंकों का योग कर है कि उस संख्या के एक बट्टे सात में भाग के बराबर हैं। ध्यान दीजिए क्वेश्चन को, ये जो योग आपका होगा तो अगर ऑप्शन बेस पे उठाएंगे तो सात तीन दस से तो कटेगा नहीं, नहीं कटेगा, आठ तीन ग्यारह ये भी नहीं कटेगा, ये सब ऑप्शन छट रहे डायरेक्ट, नौ तीन बारह ये भी आपका नहीं कटेगा, लेकिन ये आपके यहाँ से कट रहा है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना है। अब यहाँ पे देखिए बोलेंगे सर कैसे कट रहा है, तो देखिए छः तीन नौ हो गया, नौ बट्टे अगर तिरसठ करेंगे तो क्या हो गया यहाँ से एक बट्टे सात, एक बट्टे सात ही आपको पुराना था ना भाग, तो यानी कि राइट आंसर बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा लॉजिकली है, इसको सोचेंगे बन जाएगा सवाल, ठीक है।
ये भी सवाल आपको ऊपर में बताएं, आप लोग बनाएंगे। 26 के यहाँ से राइट आंसर क्या निकलेगा, डी आपको यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है, डी यहाँ से ऑप्शन में निकल जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे करें कि दिए गए शब्द का विलोम चुने। दिए गए शब्द का यहाँ से विलोम क्या हो जाएगा, याद रखना यहाँ से ए हो जाएगा। यहाँ से देखिए सामान्य का दोस्तों करें कि सामान्य, देखिए सामान्य का यहाँ से पूछ रहा था आपसे विलोम, ठीक है, तो सामान्य का विलोम यहाँ से क्या हो जाएगा, तो विशेष, ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। उपयुक्त विकल्प का यहाँ पे चयन करना है। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ से तनय, क्या होगा, तनय, ऑप्शन यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा, याद रखें, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, ठीक है। बेटे का यहाँ पे करें कि दोस्तों इसके स्थान पर कर देंगे तो तनय आपका हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे करें कि दिए गए दोस्तों भाग में बताएं त्रुटि, ठीक है। पहले दो दिन तो सुधा ने कृष्णा को सामने से गुजरते देखा था, देखा था, लेकिन वह तो शाम ही निकल जाता था। देखिए लेकिन वह तो शाम ही निकल जाता था, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, अगर शुद्ध अगर देखेंगे तो ये बी हो जाएगा, लेकिन वह शाम, वह तो शाम ही है, वह तो शाम ही है। यहाँ पे ये आपका यहाँ से क्या है, तो ये आपका त्रुटि यहाँ पे, ठीक है, वह तो शाम ही है, ये आपका त्रुटि हो जाएगा, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे करें कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, एक शब्द यहाँ पे देंगे, यहाँ पे अगर देखेंगे जिसे जीता ना जा सके, ये सभी क्वेश्चन दोस्तों बताए, ठीक है, जिसे जीता ना जा सके क्या बोलेंगे इसे, तो अजय, क्या होगा, अजय हो जाएगा, ठीक है। परोपकार शब्द में कौन सी संधि है, परोपकार शब्द में कौन सी संधि है, याद रखना गुण संधि, क्या होगा, गुण संधि, आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे करें कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो फूंक, क्या पे फूंक फूंक कर कदम रखना, देखिए फूंक फूंक के कदम रखना का मुहावरे का अर्थ बताना, ठीक है, फूंक फूंक के कदम रखना मुहावरे का अर्थ यहाँ से क्या हो जाएगा, याद रखना सी हो जाएगा, यहाँ से सी, सोच समझ कर काम करना, क्या होगा, सोच समझ कर काम करना, आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, सही वर्तनी वाले शब्द का यहाँ पे चयन करेंगे, तैंतीस का राइट आंसर आपको ए निकल जाएगा, श्रद्धालु, आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि बैलगाड़ी में कौन सा समास है, बैलगाड़ी में दोस्तों कौन सा समास होता है, तो बैल और गाड़ी, देखिए आपका दो है, यानी कि राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ये तत्पुरुष हो जाता है, ठीक है, ये आपका बैलगाड़ी लेकिन तत्पुरुष है, दो है लेकिन तत्पुरुष हो जाएगा, बैल की गाड़ी क्या होगा, ये बैल की गाड़ी तत्पुरुष समास यहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन से डी आपका राइट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। तत्पुरुष समास किसे कहते हैं, जिसका जिस शब्द में दोस्तों याद रखना पूर्व पद प्रधान हो, पूर्व पद प्रधान हो और उत्तर पद गौण हो। देखिए बैल तो गाड़ी है लेकिन बैल की गाड़ी सिंपल है, बैल प्रधान है यहाँ पे लेकिन गाड़ी क्या है, गुम है एक तरह से, ये आपका होता है तत्पुरुष, आंसर डी हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से करें कि रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तुम्हारे बातों का कोई प्रमाण नहीं है, प्रमाण के जगह पे यहाँ पे क्या हो सकता है ये आपसे पूछ रहा था, ठीक है। ये याद रखना साक्ष्य नहीं, क्या होगा, साक्ष्य नहीं है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए भारत सरकार द्वारा करे कि शुरू किए गए ऑपरेशन अजय, ऑपरेशन अजय का मुख्य उद्देश्य क्या था। ऑपरेशन अजय का जो पूछे मुख्य उद्देश्य क्या था, याद रखना ये इजराइल से भारतीय को करे कि भारतीय नागरिकों को वापस करने की सुविधा, ठीक है, वापसी के लिए ये चलाया गया था ऑपरेशन अजय। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि हाल ही में करें कि किन दो सार्वजनिक क्षेत्रों के उद्यानों को नवरत्न का दर्जा दिया। ये क्वेश्चन याद रखना बहुत भिविया रहेगा, छप गया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। किन दो उद्यमों को दोस्तों करें, उद्यमों को यहाँ पे करें कि नवरत्न का दर्जा दिया है हाल ही में, याद रखना यहाँ से, यहाँ से हो जाएगा आपका क्या, तो ये आरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा राइट्स लिमिटेड, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट होगा, याद रखना, ठीक है। ये जो आरकन देख रहे हैं रेल मंत्रालय के अधीन है, ठीक है, रेल मंत्रालय के अधीन है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों का है ब्लॉक स्तर पर शासन को बढ़ाने के लिए 30 सितंबर 2023 को पीएम मोदी द्वारा शुरू किए गए सप्ताह भर के कार्यक्रम का क्या नाम रखा है, क्या नाम रखा गया है, याद रखना ये बी हो जाएगा संकल्प सप्ताह। क्या होगा, संकल्प सप्ताह। आंसर यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि भारत में करें कि सर्वप्रथम यानी कि वर्तमान महिला श्रम भागीदारी दर कितना, देखिए भारत में वर्तमान महिला श्रम बल भागीदारी कितना, इस क्वेश्चन को भी याद रखना, ठीक है। ये आपका दोस्तों याद रखना है सैंतीस प्रतिशत, कितना हो जाएगा, सैंतीस प्रतिशत हो जाएगा। आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं, इंडिया स्मार्ट सिटी कन्वेंशन 2023 में किस शहर को भारत में सर्वश्रेष्ठ सिटी का पुरस्कार दिया गया, सर्वश्रेष्ठ सिटी का पुरस्कार, ये भी क्वेश्चन बेहद महत्वपूर्ण रहेगा, ठीक है। याद रखना इंदौर, क्या होगा, इंदौर हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका यहाँ से राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ये भी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण रहेगा दोस्तों, यूजीसी से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, यूजीसी याद रखेंगे, ठीक है। यूजीसी यहाँ पे अगर पूछ रहा है कि यूजीसी के अध्यक्ष कौन है, याद रखना ये एम जगदीश कुमार, क्या होगा ये एम जगदीश कुमार, आंसर यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन, क्या यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन एवं एक्सपो सेंटर यशोभूमि कहाँ स्थित है, यशोभूमि याद रखना इसको, ठीक है। यशोभूमि पूछे कहाँ पे है, याद रखना ये नई दिल्ली में, कहाँ हो जाएगा, नई दिल्ली। आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए पौधा कर है कि पौधा किस्म जो है पंजीकरण के संदर्भ में किसानों के अधिकारों को शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना, यानी किसान के अधिकार को शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश बना है पौधा किस्म पंजीकरण के संदर्भ में, ठीक है। चौवालीस याद रखने यहाँ से सी हो जाएगा भारत, क्या होगा भारत अपना आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, कावेरी जल विवाद जो है भारत के किन दो राज्यों के बीच है, कावेरी जल विवाद बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, याद रखना, ठीक है।
इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से दोस्तों ऑप्शन बेस पे अगर देखेंगे तो ये करेक्ट आंसर 45 का सी हो जाएगा। तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पुदुचेरी, ठीक है, ये सभी के बीच यानी कि हो जाए हो जाएगा आंसर यहाँ से सी आपका राइट होगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, करे कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है आसियान का सदस्य नहीं, आसियान का सदस्य नहीं है। याद रखना इसका राइट आंसर छियालीस का क्या होगा, ये सी हो जाएगा, ताइवान यहाँ पे नहीं है, ठीक है, ताइवान नहीं है, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए इसके सदस्य कौन कौन है, जैसे आपका ब्रुनेई हो गया, कंबोडिया, वियतनाम, उसके बाद लाओस, ये सभी आपका है इसके सदस्य, ठीक है। मलेशिया भी, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, ये सभी आपका इसके सदस्य हैं, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे कर कि जब विद्युत ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है तब दोस्तों क्या होगा। जब विद्युत ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है तब पूछ रहा है क्या होता है। याद रखना ऊष्मा की कोई आपको जो है हानि नहीं होती है। ऑप्शन जैसे क्या होगा, ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे करें कि ट्रांजिस्टर, क्या यहाँ पे ट्रांजिस्टर बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त पदार्थ है। ट्रांजिस्टर बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त पदार्थ यहाँ पे पूछ रहे हैं, अड़तालीस का राइट आंसर बी हो जाएगा, सिलिकॉन। क्या होगा, सिलिकॉन हो जाएगा। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, याद रखना। पृथ्वी पे दोस्तों ये दूसरे मात्रा में सबसे ज्यादा उपलब्ध तत्व है। पहले स्थान पे पृथ्वी पर उपलब्ध तत्व में कौन सा है, ऑक्सीजन है, दूसरे पे सिलिकॉन ही है, ध्यान रखना, ठीक है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना, ठीक है। और दोस्तों याद रखना, पेड ग्रुप जो ज्वाइन नहीं किए अभी कर लीजिए, मौका है, याद रखना इस चीज को, मौका है कि एक जगह पे सारा सिलेबस आपको मिल जाएगा टिक लगा के, ठीक है। यानी कि नाइन टेंथ का हर सब्जेक्ट का टिक लगा के आपको आंसर के साथ मिल जाएगा, तो पढ़ने में आसानी होगा, तुरंत फटाफट आप लोग रिवीजन कर सकते हैं। क्योंकि इस बार के एग्जाम याद रखना सो 9th और 10th का सिलेबस के अलावा कुछ भी नहीं पूछेगा, क्योंकि याद रखना सिलेबस C S B C board ने दिया है, ठीक है। अगर बोर्ड ने दिया है तो 100% यहीं से रहेगा। और दोस्तों याद रखना 9th और 10th के सिलेबस अगर देखेंगे तो आपको जो है जनरल कंपटीशन सिलेबस सिलेबस से बिल्कुल अलग है, ठीक है, ये भी चीज़ ध्यान रखना। वर्ड का सेंस भी बहुत सारा अलग अलग होता है, इसीलिए अच्छे से एक बार सिलेबस को पढ़ लेना। पेड ग्रुप ज्वाइन करने के नंबर देते हैं, ठीक है, नंबर पर मैसेज करके आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। तिरानवे इकतालीस, ठीक है, चौवन चौबीस दस, चौवन चौबीस दस ये नंबर है। मात्र एक सौ पचास रुपया में सारा नोट्स यहाँ पे फ्री में मिल जाएगा पेड ग्रुप में, ठीक है। उसके बाद आपको पेड ग्रुप में भी ज्वाइन करेंगे, डेली बेसिस पे आपको सेट प्रैक्टिस भी कराएंगे नए तरीका से, ठीक है। वहाँ पे हिंदी का भी सेट प्रैक्टिस करवाएंगे डेली पचास क्वेश्चन का, फिर आपका ये सेट प्रैक्टिस करवा रहे हैं, फिर आपको डेली जो जो क्लास होगा उसका आंसर के साथ सारा पीडीएफ उसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जरूर ज्वाइन करना, बहुत महत्वपूर्ण ये आपका रहने वाला है पेड ग्रुप, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या करा करे कि किसी अर्ध अति चालक द्वारा प्राप्त अधिकतम ताप होता है। देखिए अति चालक के द्वारा, याद रखना उनचास के यहाँ से राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। क्या होगा, बी हो जाएगा एक सौ तैंतीस केल, क्या होगा ये एक सौ तैंतीस केल्विन। आंसर यहाँ से बी आपका दोस्तों यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक सौ, यहाँ से जो है एक सौ तैंतीस केल्विन याद रखना। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहा है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति कौन है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, ये सारा क्वेश्चन आपका सिलेबस का, ठीक है, जाके देखेंगे साइंस नाइन्थ टेंथ में पूरा भरा हुआ ये सभी, ठीक है।
पचास का याद रखना ये क्या होगा, ये विद्युत मोटर। और सबसे आसान आपका इस बार का एग्जाम रहने वाला है, लेकिन कट ऑफ उतना भी ज़्यादा हाई नहीं जाएगा क्योंकि अचानक सिलेबस चेंज किया है तो बहुत आदमी अभी भी कंफ्यूजन में, ठीक है। इसका राइट आंसर रखना सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ये क्या है, तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक में, अगर यही आंतरिक को यांत्रिक को कहे कि विद्युत में कौन बदलता है तब आपको डायनेमो हो जाता है, ठीक है, तो याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या पूछ रहे करें कि भारतीय संविधान को अपनाया गया था, तो भारतीय संविधान को जो अपनाया गया था पूछे या स्वीकृत किया गया था पूछे, किसके द्वारा किया गया था, याद रखना ये संविधान सभा के द्वारा। किसके द्वारा, संविधान सभा के द्वारा। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। और याद रखना ग्यारहवें ग्यारहवें दोस्तों याद रखना जो है बैठक हुआ था याद रखना संविधान सभा का, उसमें इसे अपनाया गया था। कब, तो पूछे तो याद रखना छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर याद रखना जो है उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अपनाया गया, स्वीकृत किया गया, याद रखना, ठीक है। और पूछे कि संविधान को लागू कब किया गया, तो याद रखना 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950 को संविधान को लागू किया गया। देखिए लागू और अपनाया दोनों अलग क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखना, एग्जाम में बहुत कंफ्यूजन होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से किसने दोस्तों ये सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी जो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर देना चाहिए, ये किसने कहा था? ये कहा था किसने, याद रखना महात्मा गांधी जी ने कहा था, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे करें, किसने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस की थी और कांग्रेस भारत की थी। देखिए क्या पूछे, संविधान सभा के बारे में यहाँ पे कहा गया कि कांग्रेस की थी ये संविधान सभा और कांग्रेस भारत की थी। इसका राइट आंसर से क्या होगा, ए हो जाएगा ऑस्टिन। क्या होगा, ऑस्टिन हो जाएगा। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहा है। यहाँ पे दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है। समवर्ती सूची का यहाँ पे कौन सा विषय है, याद रखनी आपराधिक मामला। क्या होगा, आपराधिक मामला याद रखना एक समवर्ती सूची का विषय हो जाएगा। आंसर बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि भारत की संसदीय प्रणाली, संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन की संसदीय शासन प्रणाली से किस प्रकार अंतर है, वो बिंदु आपको यहाँ पे दोस्तों बताना है, ठीक है। देखिए संसदीय प्रणाली कहाँ से लिया, भारत के संविधान में संसदीय प्रणाली जो लिया है ब्रिटेन के संविधान से लिया है, लेकिन करे कि दोनों में अंतर क्या है, तो दोनों में यही अंतर है कि न्यायिक समीक्षा की अंतर है। ऑप्शन से क्या होगा, बी आपका राइट होगा। ब्रिटेन में क्या होता है, जो आपको बिल पास हो गया यानी कि जो संसद ने बना दिया वो आपका मान्य हो जाएगा, ठीक है, उसे कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन भारत में क्या है, अगर बना भी देता है तो उसे संसद दोस्तों यार न्यायिक पुनरावलोकन कर सकते हैं, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय जो है उस पर बता सकते हैं कि ये सही है गलत है, अगर गलत लगता है उसे रद्द भी कर सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय, ये भी याद रखना। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि निम्नलिखित में से कौन दोस्तों यहाँ पे करे, कौन सा भारत के संविधान द्वारा छह मूल, देखिए यहाँ पे छह है, छह मूल अधिकारों में नहीं है। तो भारत के संविधान में वर्तमान में पूछे कि मौलिक अधिकार की संख्या कितनी है, तो छह हो जाएगा, लेकिन कौन इसमें नहीं आता है, छप्पन का यहाँ से आपका विरोध का अधिकार नहीं है आपको, ठीक है, विरोध आपको अधिकार नहीं है। आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्री परिषद द्वारा पुनर्विचार के लिए वापस भेजने का अधिकार है। यानी कि क्या राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति को कोई भी मामला अगर मंत्री परिषद द्वारा पुनर्विचार करने के वापस भेजना है तो किस संशोधन के तहत किया गया? तो याद रखना ये चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के तहत किया गया। आंसर यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे दिया है कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? राष्ट्रीय ध्वज को करा कि सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? दोस्तों याद रखना इस क्वेश्चन को, याद रखना इसका राइट आंसर यहाँ से ए हो जाएगा। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को स्वीकार किया गया था, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, याद रखेंगे। और तिरंगा में दोस्तों अगर तीली जो रहता है बीच में देखते होंगे जो चक्र है उसमें पूछे कितने तिली, याद रखना चौबीस तीलियां होती, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका यहाँ पे नहीं है? उद्देशिका यहाँ पे नहीं है, तो उद्देशिका याद रखना क्या होगा, यहाँ से समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, प्रभु सत्ता, ये सभी हम लोग बोलते ही हैं, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, तो ये लोक कल्याणकारी आपका इसमें नहीं आता है। आंसर यहाँ से डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए कौन यहाँ पे करे कि भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है। कौन एक धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? अभी बताएं कि तीन शब्द जोड़ा गया था आपको याद रखना, समाजवादी, धर्म, पंथ निरपेक्ष, ये सभी जो जोड़ा गया था याद रखना। क्या होगा इसका राइट आंसर यहाँ से प्रस्तावना, क्या होगा भारत की प्रस्तावना। आंसर यहाँ से बी आपका दोस्तों करेक्ट होगा, याद रखना, ठीक है। बी यहाँ से क्या होगा राइट आंसर याद रखना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहा है। यहाँ पे दिया है दोस्तों, कह रहे हैं कि भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है। मतलब क्या, सबसे पूर्वी बताना है और सबसे पश्चिमी राज्य आपको बताना है भारत का। तो सबसे पूर्वी में क्या हो जाएगा, यहाँ से ऑप्शन में अगर देखेंगे तो सबसे पूर्वी अरुणाचल प्रदेश और सबसे पश्चिमी यहाँ पे गुजरात, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। इस क्वेश्चन को याद रखना, पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछा, सारा क्वेश्चन सिलेबस का दोस्तों यहाँ पे, और सिलेबस से बाहर इस बार कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं पेड ग्रुप सभी लोग जरूर ज्वाइन करना। पेड ग्रुप बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, उसमें सारा जो आपको सिलेबस है 9th 10th का सब्जेक्ट वाइज, और उसके अलावा भी करंट अफेयर का हो गया, बिहार जीके का, मैथ का, सभी चीज का, हिंदी का, सबका आपको अलग से पीडीएफ में आंसर के साथ मिलेगा। सभी लोग जरूर ज्वाइन करना। कम समय में, अंतिम समय में आप रिविजन देके जरूर जाना, सत्तर प्लस स्कोर आपका जरूर आएगा दोस्तों, ठीक है। जो भी जुड़ना चाहते हैं जुड़ जाइए, तिरानवे इकतालीस, ठीक है, चौवन तिरानवे इकतालीस, यहाँ से लिख देते हैं नंबर तिरानवे इकतालीस चौवन चौवन चौबीस दस, ये आपका दोस्तों नंबर है, ठीक है। इस पर मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। मात्र एक सौ पचास रुपया दोस्तों दाम है, एक सौ पचास रुपया में सारा मटेरियल आपको इसमें फ्री मिल जाएगा एक तरह से, ठीक है। एक सौ पचास रुपया में दोस्तों अगर आपका स्कोर अच्छा हो रहा है तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। पहले हम लोग को एग्जाम पास करना, अगर एग्जाम पास करने के लिए एक रणनीति के तहत आपको बता रहे हैं तो आप फॉलो कीजिए उसे, जरूर आपको सफलता मिलेगा, ठीक है। ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए इस पर मैसेज करेंगे, बोलेंगे सर हमको पीडीएफ चाहिए, चाहे ग्रुप में ज्वाइन कर दीजिए, फिर आपको स्कैनर भेजेगा, उस पर स्कैनर पे एक सौ पचास का पेमेंट करके आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे, फिर आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और तुरंत आपको सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो जो जुड़ना चाहते हैं जरूर जुड़ जाना, बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि सिलेबस नया वाला पढ़ के ही जाना, नहीं तो बहुत दिक्कत आएगा, क्योंकि दोनों बहुत अलग है। जनरल कंपटीशन हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं और नाइन्थ जो नाइन्थ और टेंथ जो आपका है वर्ड का भी सेंस का अलग अलग दोस्तों यहाँ पे फर्क हो जाता है, इसलिए जरूर पढ़ के एग्जाम देने जाना, ठीक है।
चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित, ये सारा उसमें आपको मिलेगा, कर्क रेखा के उत्तर में है। यहाँ से अगर देखेंगे बासठ का राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, ये बी हो जाएगा, मणिपुर। क्या होगा, मणिपुर। कर्क रेखा भारत को बीचे बीचों बीच दोस्तों याद रखना काटती है, याद रखेंगे, ठीक है। साढ़े तेईस डिग्री आपका ये अक्षांश होता है, याद रखना। और अगर पूछे दोस्तों कि कितने राज्य से होकर ये गुजरता है, तो आठ राज्य से होकर ये गुजरते हैं, ध्यान रखना। मित्र पर गमछा झार आपको ट्रिक भी बताए हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से टच करती है, अधिकतम सीमा यहाँ पे अधिकतम जो टच करती है याद रखना ये आपका हो जाएगा यहाँ से बी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। क्या होगा, अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन से बी आपका राइट होगा, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश जो साझा करती है कितना किलोमीटर, तो पाँच सौ बीस, ठीक है। उसके बाद आपको मिजोरम है, मिजोरम जो करती है पाँच सौ दस, मणिपुर कितना करती है चार सौ तीन सौ अंठानवे, कितना तीन सौ अंठानवे किलोमीटर ये आपको जो है साझा करती है। नागालैंड करती है कितना, तो मात्र 215 किलोमीटर। ये सभी को याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है, शिवालिक श्रेणी का निर्माण जो है ये किस युग में हुआ पूछ रहे हैं, तो सेनोजोइक। इस क्वेश्चन को भी याद रखना, भी भी रहेगा और छप भी गया होगा ये क्वेश्चन, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा। शिवालिक अगर पूछे पर्वत दोस्तों किस राज्य में है, तो याद रखना हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, भारत में कौन सा द्वीप कर है कि भारतीय तट रेखा के सुदूर सुदूरवर्ती सुदूरवर्ती द्वीप के श्रेणी में आता है, सुदूरवर्ती द्वीप के श्रेणी में आता है, याद रखनी है मिनिकॉय। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी राइट हो जाएगा, ठीक है। भारत की सबसे लंबी नदी तो याद रखना गंगा नदी है। भारत की सबसे चौड़ी नदी पूछे ब्रह्मपुत्र नदी हो जाएगा। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी पूछे तो याद रखना सोचा गोदावरी नदी हो जाएगा। और एक क्वेश्चन पूछा था भारत से होकर, ध्यान देना इस क्वेश्चन को, लॉजिकली क्वेश्चन है, भारत से होकर पूछे कि बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन है, तब आपका सिंधु नदी हो जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। सिंधु जल समझौता कब हुआ, 1960 ईस्वी में हुआ था, याद रखना, भारत और पाकिस्तान के बीच, याद रखना, ठीक है। याद रखना बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, सारा पॉइंट अच्छे से दोस्तों याद रखना, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछा है, कार्डमम पहाड़ियां किन राज्य के बीच सीमा बनाती है? कार्डमम पहाड़ी दोस्तों जो है ये किस राज्य के बीच सीमा बनाती है, याद रखना ये केरल और तमिलनाडु, आंसर सी हो जाएगा। आगे बढ़िए, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो बराबर भागों में, अभी तुरंत बताएं, अभी तुरंत बताएं कि कर्क रेखा जो दोस्तों याद रखना भारत को दो बराबर भाग में बांटती है, उसका आपको पूछ रहा है डिग्री पूछ रहा है, अक्षांश पूछ रहा है, याद रखना साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश होता है। आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, बोग बोग बोगज कोई, बोगज कोई महत्वपूर्ण है किस लिए, बोगज कोई किस लिए महत्वपूर्ण है, याद रखना यहाँ से, यहाँ से प्राप्त अभिलेखों से वैदिक देवताओं और देवियों का नाम उल्लेख प्राप्त होता है बोगज कोई से। आंसर यहाँ से बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए, किस वेद में सभा और समिति की प्रजातियां की दो पुत्रियां कहा गया, बेहद इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। याद रखने अथर्ववेद में, किसमें, अथर्ववेद में कहा गया, आंसर डी हो जाएगा। जादू टोना, ठीक है, मेडिसिन औषधि इसी में, ठीक है, विवाह शादी इसी में, अथर्व अथर्ववेद में, ठीक है।
और सामवेद याद रखना संगीत का वेद इसे बोलते हैं। गद और पद का वेद अगर बोले किसे कहते हैं तो यजुर्वेद को बोलते हैं। और ऋग्वेद सभी को पता है कि सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, इसी में गायत्री मंत्र का भी उल्लेख मिलता है। गायत्री मंत्र का उल्लेख पूछे कौन मंडल में है, तो तीसरे मंडल में। गायत्री मंत्र का निर्माण किसने किया है पूछे तो याद रखना विश्वामित्र ने किया है। चलिए आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है कि बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम वर्षा ऋतु, ध्यान दीजिए वर्षा ऋतु यहाँ पे कर है, तो वर्षा ऋतु कहाँ बिताया था, तो वैशाली में। अगर पूछे दोस्तों कि अंतिम सांस कहाँ पे लिया, तब आपको कुशीनगर हो जाएगा, याद रखना। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कह रहा है कि युद्ध बताइए कौन सा है जो बाबर ने जिहाद का घोषणा किया था, किस युद्ध में जिहाद की घोषणा किया था बाबर ने। तो बाबर ने पान खो चल घर वाला ट्रिक बताया, सारा पूछ में आ जाता तो पानीपत का पहला युद्ध आपका हो जाएगा पंद्रह सौ छब्बीस, खानवा का युद्ध इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ये पंद्रह सौ सत्ताईस वाला, ठीक है, पंद्रह सौ सत्ताईस वाला हो जाएगा, ठीक है, याद हो गया। खानवा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था, बाबर और राणा संगा के बीच। किसके किसके बीच, बाबर और राणा संगा के बीच हुआ था, याद रखना। पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था इसी से दोस्तों याद रखना जो दिल्ली सल्तनत का एक तरह से बोला जाता है खत्मा हो गया था, ठीक है, क्योंकि इब्राहिम लोदी को बाबर ने हरा के पंद्रह सौ छब्बीस में मुगल वंश की स्थापना कर दिया था, ठीक है। मुगल वंश की स्थापना किसने किया, बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस में, याद रखेंगे। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे करे कि सिख साम्राज्य का अंतिम शासक, सिख साम्राज्य का, तो सिख साम्राज्य का अगर अंतिम शासक पूछे तो याद रखना ये दिलीप सिंह हो जाएगा। क्या होगा, दिलीप सिंह, आंसर यहाँ से क्या होगा, ये आपका राइट होगा, ठीक है। लेकिन सिख धर्म के पूछे कि अंतिम आप दसवें गुरु पूछे, याद रखना गुरु गोविंद सिंह होता है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे करे कि अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ किया था, श्रीरंगपट्टनम की संधि जो किया था ये किसके साथ, तो याद रखना कॉर्नवालिस और टीपू सुल्तान के बीच हुआ था, याद रखना यहाँ से राइट आंसर टीपू सुल्तान हो जाएगा, आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट होगा, ठीक है। और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध किया था ये सत्रह सौ नब्बे से बिरानवे के बीच हुआ था, ठीक है। और आंग्ल मैसूर युद्ध, कौन सा आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान का मृत्यु हो गया था, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान का मृत्यु हो जाता है सत्रह सौ निन्यानवे, कब, सत्रह सौ निन्यानवे, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देख किस वायसराय की हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब वे भ्रमण करने गए थे तो एक दंडित दोस्तों कह रहे कि अपराधी के द्वारा किया गया था। याद रखना ये किसका किया गया था, मेयो के द्वारा, मेयो का किया गया। ऑप्शन से क्या होगा, सी आपका यहाँ से राइट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। और इन्होंने ही दोस्तों याद रखना जनगणना की शुरुआत किया था, ठीक है, अठारह सौ अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। कब, अठारह सौ बहत्तर में इन्होंने ही जनगणना की शुरुआत किया था और रिपन ने नियमित शुरुआत किया था अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने खोखला करने के सिद्धांत के बारे में पुस्तक किसने लिखी थी, पुस्तक किसने लिखी थी पूछे। यहाँ पे देखिए नाम भी दिया, इकोनॉमिक ड्रेन, इकोनॉमिक ड्रेन पुस्तक के लेखक यहाँ पे पूछ रहा है, तो याद रखना छिहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आपको छिहत्तर का डी हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, grand old man of India आंसर क्या होगा, डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, मंगल पांडे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, ठीक है। मंगल पांडे की घटना किससे है, याद रखना ये बैरकपुर में मंगल पांडे की घटना हुई थी, ये बैरकपुर में। आंसर यहाँ से बी हो जाएगा, ठीक है। इसी में चर्बी वाला कारतूस से संबंधित आपका जो है एक घटना हुआ था, मंगल पांडे को बाद में फांसी भी दे दिया गया था, ठीक है, मार दिया गया। उसी के बाद दोस्तों जब पनप गया था अठारह सत्तावन की क्रांति, अठारह सत्तावन क्रांति पूछे कब शुरू हुआ, याद रखना दस मई को शुरू हुआ, दस मई अठारह सत्तावन को कहाँ से शुरू हुआ, मेरठ में शुरू हुआ, मेरठ से शुरू हुआ था, ये सारा पॉइंट याद रखना। आगे बढ़िए, वंदे मातरम गीत किसने लिखा, वंदे मातरम गीत जो लिखा है याद रखना आनंद मठ से लिया गया है वंदे मातरम, लेकिन आनंद मठ के रचयिता कौन है, याद रखना बंकिम चंद्र चटर्जी। और आनंद मठ जो उपन्यास लिखा गया था किस लिए लिखा गया था, तो याद रखना सन्यासी विद्रोह जो हुआ था उसी के आधार पर उसी का वर्णन किया गया था, याद रखना, ठीक है। आंसर यहाँ से क्या होगा, ये डी हो जाएगा आपको, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये वंदे मात बंकिम चंद्र चटर्जी इसका राइट आंसर होगा, ध्यान रखना, ठीक है। अगर पूछे कि वंदे मातरम को पहली बार कहाँ गाया गया था, पूछे या अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, ये भी याद रखें, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि मोपला विद्रोह, यहाँ पे मोपला विद्रोह 1921 में जो दोस्तों होता है ये कहाँ होता है, तो मोपला विद्रोह तो सभी को पता है कि मालाबार तट पे हुआ था, लेकिन मालाबार तट है कहाँ, तो केरल में। ऑप्शन से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया दोस्तों करे कि ब्रिटिश सरकार के, ब्रिटिश सरकार के अधिनियम ने किस पहली बार भारतीयों को दोस्तों करे कि ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारतीयों की शिक्षा के लिए एक लाख रुपया दिया था, ये किसके तहत दिया गया था, याद रखना ये भी हो जाएगा चार्टर अधिनियम 1813 के तहत। आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया दोस्तों इंग्लिश, और इंग्लिश कोई भी स्किप करके नहीं चलेंगे, ध्यान रखना इसको, इंग्लिश डेली रिवीजन करेंगे तभी जाके तीन चार नंबर दोस्तों सही होगा, और करना पड़ेगा तभी जाके सत्तर प्लस स्कोर होगा, ठीक है। और जरूर होगा जब तक आप अच्छे से रिवीजन नहीं करेंगे तब तक जरूर होगा, अगर दोस्तों रिवीजन करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका तीन से चार नंबर जरूर सही होगा, ठीक है। यहाँ पे दिया एंटोनम चुनने के लिए, एंटोनम डिस्पेयर का एंटोनम यहाँ से क्या हो जाएगा, तो होप हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे ऑर्डर में दोस्तों बताना है, ऑर्डर यहाँ पे अगर चुनेंगे ए बी सी डी करके ऑर्डर दिया है, यहाँ पे देखेंगे आप लोग, ठीक है। बेरासी के यहाँ से राइट आंसर आपको निकल जाएगा, सी निकल जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों कर रहे हैं कि ग्रुप ऑफ वर्ड यानी कि अनेक वर्ड का एक शब्द समझ लीजिए, ठीक है। The state remaining the unmarried, the states of remaining unmarried, इसका राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, सी हो जाएगा, यहाँ से सेलिबेसी, आंसर यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे देखिए सेलेक्ट द रॉन्गली स्पेल, कौन से यहाँ पे गलत लिखा है, देखिए ट्यूशन यहाँ पे गलत लिखा है, याद रखना ट्यूशन का स्पेलिंग अभी से सीख लीजिए, टी यू आई होता है तब I T U I N होता है, ये आपका ट्यूशन का सही स्पेलिंग होता है, ये आपका यहाँ से इसलिए गलत था, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्या पूछ रहा है फिर से आपको ग्रुप ऑफ वर्ड यहाँ पे दिया है, ग्रुप ऑफ वर्ड, ठीक है। An office with high salary but no work, ठीक है। इसका जो राइट आंसर यहाँ से पचासी का हो जाएगा, क्या होगा, बी यहाँ से करेक्ट, यानी कि सिंसियर, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा।
चलिए फिल इन द ब्लैंक दोस्तों यहाँ पे दिया, फिल इन द ब्लैंक आपको यहाँ पे दिया है, the child made dash as was getting late for school. यहाँ से अगर राइट आंसर देखेंगे तो बी हो जाएगा, हॉस्ट यहाँ पे होना चाहिए, हॉस्ट, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, फिर से आपको ऑर्डर में दिया चुनने के लिए सत्तासी का यहाँ से राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ठीक है, बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है एंटोनम। एंटोनम का मतलब क्या होता है, उल्टा होता है। एक्सपेक्शनल का यहाँ पे दोस्तों उल्टा चुनना है तो यहाँ से राइट आंसर डी हो जाएगा, यहाँ से ऑर्डिनरी, ठीक है। आगे बढ़िए, क्या पूछा है यहाँ पे दिया है दोस्तों, यहाँ पे नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड, ठीक है। दिया है कि the manufacturer confirmed with the specification given from the selant, ठीक है। यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ से सी हो जाएगा, ठीक है, to the specification given by, ठीक है। चलिए आगे बताइए क्या पूछा है, सैनोनम। सैनोनम किसका पूछा है, तो डिफियंस का पूछा है, डिफियंस का, डिफियंस का यहाँ से अगर पूछ रहा है तो याद रखना नब्बे का राइट आंसर यहाँ से ए हो जाएगा। क्या होगा, ए हो जाएगा यहाँ से आपका रेसिस्टेंट, ठीक है। डिफियंस का मतलब क्या होता है, तो आपको अवज्ञा, चुनौती एक प्रकार से, ठीक है। इसका अपोजिट आपको यहाँ से क्या हो जाएगा, रेसिस्टेंस हो जाएगा, याद रखें, ठीक है। आगे बढ़िए, राजकोषीय घाटा बहुत महत्वपूर्ण रहेगा इकोनॉमिक्स का ये क्वेश्चन सब याद रखना, ठीक है। राजकोषीय घाटा है तो राजकोषीय घाटा क्या होता है, तो बजटीय घाटे का योग, ठीक है, और सरकार का बाजार ऋण तथा दायित्व का अतिरिक्त, ठीक है, ये आपका होता है, ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया कि भारत राष्ट्रीय नियोजन में रोलिंग प्लान की अवधारणा कब लागू किया गया था। देखिए रोलिंग प्लान की अवधारणा पूछे दोस्तों लागू की गई थी किसके द्वारा, याद रखना गुन्नार मिर्डल के द्वारा, गुन्नार मिर्डल नामक व्यक्ति के द्वारा किया गया था। जनता पार्टी का सरकार था उस समय में, यानी कि एक तरह से कह सकते हैं कि पहले बीजेपी का, ठीक है, यानी कि राइट आंसर क्या होगा यहाँ से सी हो जाएगा, जनता सरकार के द्वारा, जनता पार्टी की सरकार, आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर पूछे दोस्तों कि चल योजना, चल योजना अगर पूछे, इसी को बोलते हैं चल योजना, ठीक है, रोलिंग प्लान को ही बोलते हैं चल योजना की। अगर पूछे भारत में सर्वप्रथम जनता पार्टी की सरकार द्वारा कब लागू किया गया था, तो उन्नीस सौ अठहत्तर में, कब, उन्नीस सौ अठहत्तर में लागू किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए इंद्रधनुषीय क्रांति, इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध किससे है, तो देखिए यहाँ पे सभी हो जाएगा ऑप्शन में, क्योंकि हरित क्रांति से भी है, नीली क्रांति से भी, श्वेत क्रांति से, ऑप्शन यहाँ से डी हो जाएगा दोस्तों, इनमें से सभी इसका राइट आंसर याद रखेंगे, ठीक है। आगे बताइए क्या पूछ रहे हैं, भारतीय जीवन बीमा, इसी को बोलते हैं एल आई सी, क्या बोलते हैं एल आई सी जो कराता है एल आई सी, भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड की स्थापना दोस्तों कब हुआ पूछ रहे हैं यहाँ पे, याद रखना इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, क्या होगा ये उन्नीस सौ छप्पन में, ऑप्शन से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए एक रुपये के नोट, क्या यहाँ पे एक रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होता है किसका, एक रुपया के नोट पे हस्ताक्षर जो होता है याद रखना वित्त मंत्रालय के सचिव का। देखिए वित्त मंत्री मत मार देना, ठीक है, ये वित्त मंत्री नहीं, ये, ये आपका ए हो जाएगा, वित्त मंत्रालय के सचिव का इस पे हस्ताक्षर होता है। बाकी जो भी आपका नोट्स है उस पर जो है आरबीआई के गवर्नर का होता है, ठीक है। आगे बढ़िए, भारत में किस तरह की अर्थव्यवस्था है, तो भारत में याद रखना मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है। मिश्रित में क्या क्या आता है, निजी और सार्वजनिक दोनों आ जाते हैं, ठीक है। आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, देखिए सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्राधिकारी कौन होता है, सरकारी व्यय जो होता है उसे नियंत्रित किसके द्वारा किया जाता है या उसका प्राधिकारी कौन होता है, याद रखना ये सी हो जाएगा वित्त मंत्रालय। कौन होता है, वित्त मंत्रालय। आंसर यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे करे कि विदेशी मुद्रा जिससे करे कि त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है क्या कहलाती है? त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है क्या कहलाती है? याद रखना ये गर्म मुद्रा यानी कि हॉट करेंसी बोलते हैं। आंसर यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, कह रहा है कि भारत में वित्तीय क्षेत्र के सुधारों में शामिल है। वित्तीय क्षेत्र के सुधार में जो शामिल है यहाँ पे डी हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, यानी कि C R R S L R को कम करना, ठीक है, बीमा क्षेत्र में निजी कंपनियों का प्रवेश, ब्याज दर की अनियमन, ठीक है, ये डी आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे दिया है दोस्तों, करे कि निम्नलिखित में से कौन एक सूखा स्थल है। जैसे देखिए सूखा स्थल कहाँ रहेगा, ज़्यादा बहुत ज़्यादा कम बारिश होगा वही होगा, यानी कि लेह में तो सबसे कम बारिश होता है। आंसर यहाँ से क्या होगा, सी आपका दोस्तों से राइट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। याद रखना ये था आपका जो है अंतिम प्रहार बैच, एकदम नए सिलेबस के आधार पर जो आप लोगों को सेट प्रैक्टिस करवा रहे हैं उसके आ, उसके तहत ये आपको याद रखना है चौदहवां प्रैक्टिस सेट है, ठीक है, जिसका भी एक से लेकर तेरह तक प्रैक्टिस सेट छूटा है, जाके आप जरूर रिवीजन कीजिए क्योंकि ये सेट बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है, ठीक है। इसमें अगर सत्तर प्लस स्कोर आप कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा स्कोर आप कर रहे हैं, ध्यान रखना इसको, ठीक है। और जो भी इस चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों जरूर कमेंट करेंगे, ठीक है। और और दोस्तों याद रखना पेड ग्रुप जो ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। तिरानवे इकतालीस चौवन चौबीस दस, चौवन चौबीस दस ये नंबर है। मात्र एक सौ पचास रुपया में सारा पीडीएफ आपको आंसर के साथ मिल जाएगा। कम समय में आप एक बार रिवीजन लगा के ही जाना, क्योंकि याद रखना न्यू सिलेबस है, पता नहीं चलेगा बहुत आदमी को, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखते हुए ग्रुप ज्वाइन करना, सारा चीज़ आपको उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा एक सौ पचास में, ठीक है। तो चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।